घर से निकलते ही, कुछ दूर चलते ही, आते थे कैसे कैसे खयाल, कैसे हो सकते हैं देश में सुधार, क्या है बच्चों की नीड, कैसे बढ़ सकती है ग्रोथ की स्पीड, विचार तो थे, पर सरकार से जुड़ने का प्लैटफॉर्म न था. फिर 2014 में प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने गवर्मन्ट और लोगों को जोड़ा, आम नागरिक ऑनलाइन जाकर लाउडली एन प्राउडली बोला, ये है माई गव, मेरी सरकार. कि सर्वी देशवासी इस पहल का स्वागत करेंगे। का सागर बन गए और इंडिया ने दुनिया को लागू कर दिखाया वर्ल्स लाज़ेस्ट सिटिजन एंगेजमेंट प्रोग्राम, जिसका था एक ही मंत्र, टू, डिसकस, और डिसेमिनेट, ग्रासरूर्ट तक के नागरिक सीधे प्रधान मंत्री से जुड़ गए। हंडर्ड्स अफ क्विजज, अक्टिविटीज, बोल्स और प्लेज़ेस्ट में लोगों ने किया पाटिसिपेट। और इसमें डिजिटल इंडिया का बहुत बड़ा योगदान है। कोविद-19 पैंडेमिक में ऑथेंटिक इंफोमेशन देनी हो या नैशनल एजुकेशन पॉलिसी में सुधार सजेस्ट करने हो। मन की बात के विशेहूं या यूनियन बजट के सुझाव। माई गव ने जनता को लगातार अप किया देश के काम के लिए। न केवल ऑनलाइन, दिस केम डाउन ऑन ग्राउंड टू। और कंधे से कंधा मिलाकर जुड़े ठाई करोड से ज़ादा एक्टिव माई गव साथीज। गाउं में बैठे हुए एक सरपंच की परधार मंत्री नरेंदर मोदी जी मन की बात में खुल कर तारीप कर रहे हैं। यह सब हो पाया माई गाउं की वज़े से। आज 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 साल के बाद बढ़ता ही जा रहा है माई गव परिवार। और अब हम तयार हैं माई गव 2.0 के साथ अथारा राजियों तक रीच जो बढ़ रही है देश के हर कोने तक अब हमारी अपनी भाशा में। अक्टिविटीज और बढ़ेंगी पार्टिसिपेशन और बढ़ेगा और बढ़ेगा भरोसा सरकार और नागरिकों के भी माई कर्व ट्रांस्फोर्मिंग सिटिजन एंगेजमेंट ट्रांस्फोर्मिंग न्यू इंडिया